जय गुरु जी, जय भोलेनाथ की। आज हम बात करेंगे, हनुमान जी दिलाएँगे आपको सफलता, संकटों से छुटकारा। हनुमान जी के आशीर्वाद से सभी बिगड़े काम चुटकी में ठीक हो जाते हैं, इसीलिए इनको संकट मोचन भी कहा गया है और हनुमान जी साक्षात भगवान शंकर के अवतारी हैं। आप और हम अपने अपने इष्ट की पूजा करते हैं, अपने गुरु की और अपने अन्य देवी देवताओं की पूजा अर्चना हम अपनी श्रद्धा अनुसार करते हैं। और जब भी किसी संकट में फंसते हैं तो लाखों व्यक्ति हनुमान चालीसा या सुंदरकांड का पाठ करते हैं। इनकी पूजा से तो काले जादू, भूत पिशाच, नकारात्मक ऊर्जा और डर संबंधी समस्याओं से निजात मिलती है। तो यहाँ हम जानेंगे हनुमान चालीसा की रचना किसने और क्यों की थी और इसके पढ़ने मात्र से कैसे हनुमान जी संकटों से बचाते हैं और किस प्रकार के उपाय के साथ हनुमान चालीसा का पाठ किया जाए। हनुमान चालीसा की रचना कहाँ और कैसे हुई, यह जानकारी बहुत ही कम लोगों को होगी, जो कि धार्मिक किताबों के माध्यम से हम आपको यहाँ बता रहे हैं। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नई नई जानकारी मिलती रहे। तो लीजिए आइए शुरू करते हैं। बात 1600 ईस्वी की है। अकबर और तुलसीदास जी के समय का काल था। एक बार गोस्वामी तुलसीदास जी मथुरा जा रहे थे। रात होने से पहले उन्होंने अपना पांडव आगरा में डाला। लोगों को पता लगा कि तुलसीदास जी आगरा में पधारे हैं। यह सुनकर उनके दर्शनों के लिए लोगों का तांता लग गया। जब यह बात बादशाह अकबर को पता लगी तो उन्होंने बीरबल से पूछा कि यह तुलसीदास जी कौन है? तब बीरबल ने बताया, इन्होंने ही श्री रामचरितमानस की रचना की है। यह श्री राम भक्त तुलसीदास जी हैं, मैं भी इनके दर्शन करके आया हूँ। तब अकबर ने भी उनके दर्शन की इच्छा व्यक्त की और कहा कि मैं भी उनके दर्शन करना चाहता हूँ। बादशाह अकबर ने अपने सिपाहियों की एक टुकड़ी को तुलसीदास जी के पास भेजा, जिन्होंने तुलसीदास जी को बादशाह का पैगाम सुनाया कि आप आगरा के लाल किले में हाजिर हो। यह पैगाम सुनकर तुलसीदास जी ने कहा कि मैं भगवान श्री राम जी का भक्त हूँ, मुझे बादशाह और लाल किले से क्या लेना देना, और लाल किले में जाने से साफ मना कर दिया। जब यह बात बादशाह अकबर तक पहुंची तो उन्हें बहुत बुरा लगा और बादशाह अकबर गुस्से में लाल हो गया। तब उन्होंने तुलसीदास जी को जंजीरों से जकड़वा कर लाल किला लाने का आदेश दिया। जब तुलसीदास जी जंजीरों से जकड़े लाल किला पहुंचे तो बादशाह अकबर ने कहा कि आप कोई करिश्माई व्यक्ति लगते हो, कोई करिश्मा दिखाओ। तुलसीदास जी ने कहा, मैं तो सिर्फ भगवान श्री राम का भक्त हूँ, कोई जादूगर नहीं हूँ जो आपको कोई करिश्मा दिखा सकूं। मैं कोई चमत्कार दिखाने वाला बाबा नहीं हूँ, मैं तो सिंपल अपने श्री राम का नाम जपता हूँ। यह सुनकर बादशाह अकबर ने गुस्से में आदेश दिया कि इनको जंजीरों से जकड़कर काल कोठरी में डाल दिया जाए। तो तुलसीदास जी ने उस काल कोठरी में हनुमान चालीसा की रचना की और भगवान श्री राम और हनुमान जी का स्मरण किया कि मुझे बिना अपराध के सजा मिली। रोते जा रहे थे और रोते रोते उन्होंने हनुमान चालीसा की रचना की, जिसमें चालीस चौपाई हनुमान जी की प्रेरणा से लिखी और इसमें लिखा है, जो जय पढ़े हनुमान चालीसा। और आगे गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखा कि छुटई बंदी महासुख होई, जो सत बार पाठ कर कोई, मतलब सौ बार पाठ करने से छुटई बंदी महासुख होई। तो गोस्वामी तुलसीदास जी ने काल कोठरी में हनुमान चालीसा की रचना की और वहीं बैठकर पढ़ने लगे। अपने आप हनुमान जी की कृपा हो गई और हनुमान चालीसा पूरा होते होते दूसरे दिन इसी आगरा के लाल किले पर लाखों बंदरों ने एक साथ हमला बोल दिया। पूरा किला तहस नहस कर डाला। किले में त्राही त्राही मच गई। सारी सेना को जो बंदरों ने मारना शुरू किया, अर्थात अनेक रूप में हनुमान जी प्रकट हो गए। हाहाकार मच गया, कोई साबुत नहीं बचा, सारी सेना घायल हो गई। तब बादशाह ने बीरबल को बुलाकर पूछा कि बीरबल, यह क्या हो रहा है? बीरबल ने कहा, हजूर आप करिश्मा देखना चाहते थे तो देखिए। बादशाह ने तुलसीदास जी को अतिशीघ्र कालकोठरी से निकलवाया और जंजीरें खोली गईं। बादशाह अकबर बहुत लज्जित हुए और उन्होंने गोस्वामी तुलसीदास जी से माफी मांगी और उनका पूर्णतः सम्मान किया और उनकी मेहमान नवाजी की और उनको पूर्णतः सम्मान और पूरी हिफाजत लाभ लश्कर से मथुरा भिजवाया था। आज हनुमान चालीसा का पाठ सभी लोग कर रहे हैं और हनुमान जी की कृपा उन सभी पर हो रही है। सभी के संकट दूर हो रहे हैं। हनुमान जी को इसीलिए संकट मोचन भी कहा जाता है। अब हम आपको यहाँ एक उपाय बता रहे हैं। जब सभी पूजा पाठ के बाद कोई समाधान नहीं निकल रहा हो तो शनिवार को हनुमान जी को चोला चढ़ाएं, सिंदूर और चमेली का तेल चढ़ाकर हनुमान चालीसा का पाठ करें और तिल के तेल का दीपक जलाएं। इसके बाद काले चने और गुड़ के साथ नारियल चढ़ाने से निश्चय ही आपकी जिंदगी में अच्छे बदलाव आएंगे। नौ या ग्यारह पत्ते पीपल के लेकर उन पर श्री राम लिखकर उन पत्तियों की माला बनाकर हनुमान जी को अर्पित करें और प्रार्थना करें। हनुमान चालीसा का पाठ करें, आपके बिगड़े सारे काम चुटकी में बन जाएंगे। आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ का जयकारा लगाइए। आज बस इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय गुरु जी, जय भोलेनाथ की।